आज क्लास में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहे हैं insurance claim का B Com फर्स्ट ईयर के लिए, और जो हेडिंग हमारी चल रही है वो है डिफेक्टिव गुड्स। डिफेक्टिव गुड्स के बारे में हमने पिछली क्लास में देखा था। एक बार मैं फिर से आपको थोड़ा सा शॉर्ट ब्रीफ दे देता हूँ। डिफेक्टिव गुड्स का जब हम insurance claim में क्वेश्चन करते हैं तो उस समय हमें ये बात पता होनी चाहिए कि डिफेक्टिव गुड्स पे जो जीपी की रेट होती है वो नॉर्मल गुड्स की तरह नहीं होती है, क्योंकि डिफेक्टिव गुड्स सस्ता बिकता है तो उस पर प्रॉफिट नहीं मिलता है व्यापारी को। इसलिए जो हम जीपी रेट कैलकुलेट करते हैं उसको केवल नॉर्मल गुड्स पे हम लें, इसके लिए हमें डिफेक्टिव गुड्स और नॉर्मल गुड्स दोनों को अलग-अलग करना होता है, और ये अलग-अलग करना ही इस क्वेश्चन का मेन ऑब्जेक्टिव होता है। ठीक है, तो आज अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स, जैसा कि हमने क्वेश्चन पाँच किया वैसे ही इसको करना है। देखते हैं इसमें देखो, सबसे पहले दिया हुआ है अनिरुद्ध एंड कंपनी लिमिटेड का स्टॉक 15 अगस्त 2019 को आग लगने से जलकर नष्ट हो गया। निम्नलिखित सूचनाओं से दावे की जाने वाली रकम को दर्शाते हुए एक विवरण पत्र तैयार कीजिए। इसमें आप देखें ये चार इन्फॉर्मेशन 2018 की हैं, तो इससे तो आपका बनेगा ट्रेडिंग अकाउंट। ठीक है, सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, फिर परचेज, फिर सेल्स और फिर क्लोजिंग स्टॉक। ये 2018 की है। उसके बाद में दो सूचनाएँ और हैं, ये 2019 की हैं। इससे बनेगा मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट। तो मेमोरेंडम ट्रेडिंग अकाउंट, तो आप देखिए कल जो हमने क्वेश्चन किया उसमें भी ठीक ऐसी ही इंफॉर्मेशन थी, कोई चेंज नहीं है, चार प्लस दो इंफॉर्मेशन वाला। ये जो क्लोजिंग स्टॉक है यहाँ पे छत्तीस हज़ार आठ सौ, ये क्लोजिंग स्टॉक है तो अगले साल में ये ओपनिंग स्टॉक बन जाएगा। और ट्रेडिंग स्टॉक जो अकाउंट हम बनाएँगे उसका उद्देश्य हमारा जीपी रेट निकालना है, तो जीपी रेट कैलकुलेट करना है। अब आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें आगे दिया है वर्ष 2017-18 में 15,000 मूल्य पर खरीदी गई स्टॉक की एक मद, यानी एक स्टॉक खरीदा गया था 15,000 का, 31 मार्च 2018 को 9,000 रुपये पर मूल्यांकित की गई। तो ऑब्वियस है ये 15,000 का था और 9,000 पे उसको इवेल्युएट किया गया, इसका मतलब ये डिफेक्टिव गुड्स है तभी तो इसकी वैल्यू कम हो गई है। इस स्टॉक के आधे भाग को वर्ष 2018-19 में 3,900 रुपये में बेच दिया गया था। ठीक है, शेष का मूल्यांकन 31 मार्च 2019 को 3,600 पर किया गया, तो जो बच गया उसका वैल्यूएशन है। मूल स्टॉक के एक बटा चार भाग को जून 2019 में इक्कीस सौ रुपये में बेच दिया गया। शेष स्टॉक को मूल लागत के 50% माना गया। बचा हुआ स्टॉक पंद्रह हज़ार रुपये का शेष था जो बचाया गया था आग से, तो ये सेव्ड है।
जो आग से बचाया था, जो सबसे लास्ट में घटाना होता है। पॉलिसी की रकम चालीस हज़ार रुपये थी, पॉलिसी में औसत वाक्य लागू होता है। अब इसमें ये जो पैराग्राफ है ना, ये ही सब कुछ आप लोगों के लिए है, इसको बहुत ध्यान से समझना है। आप एक बार इसको रीड कर लो, फिर उसके बाद में वापस इसको समझते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसमें सबसे पहले पंद्रह हज़ार रुपये का डिफेक्टिव गुड्स था, जिसमें से उसने कहा आधा, यानी सात हज़ार पाँच सौ रुपये का गुड्स जो था वो उसने क्या कर दिया, बेच दिया। कितने में सेल किया? तीन हज़ार नौ सौ में। तो लॉस कितने का हो गया? तीन हज़ार छह सौ। और सात हज़ार पाँच सौ का बिक गया तो पीछे कितना बचा? सात हज़ार पाँच सौ का। ये तो हो गया एक स्टेप। ये दो हज़ार उन्नीस की घटना हुई। फिर उसके बाद में ये जो पंद्रह हज़ार था, प्रश्न में कहा कि उसका मूल का एक बटे चार, तो इसका एक बटे चार फिर से बेचा गया, तो वो होता है आपका तीन हज़ार सात सौ पचास। ये सेल किया गया कितने में? दो हज़ार एक सौ में। और इस दो हज़ार एक सौ में जब इसे बेचा तो लॉस कितने का हुआ? सोलह सौ पचास का लॉस हुआ। और बचा कितना आपके पास? तीन हज़ार सात सौ पचास बच गया। सही चल रहा है? इस तीन हज़ार सात सौ पचास का वैल्यूएशन फिफ्टी परसेंट पे किया गया, तो फिफ्टी परसेंट इसका होता है अठारह सौ पचहत्तर। ये लास्ट में अभी भी बचा हुआ था जिस दिन आग लगी थी। समझ में आ गई? ये गणित आपने निकाली थी ना, ये 2019 की है और ये गणित दो हज़ार उन्नीस, ये मतलब अठारह उन्नीस की है, दो हज़ार अठारह उन्नीस, और ये हो जाएगी दो हज़ार उन्नीस बीस की। तो ये इस तरीके से आपको इसको करना है। अब इसको अकाउंट में कैसे लिखेंगे वो सीखते हैं। डिफेक्टिव गुड्स और टोटल, इधर भी नॉर्मल गुड्स, डिफेक्टिव गुड्स और टोटल, तीन कॉलम बनेंगे। और ये आपके ईयर हो जाएगा 2018-19 के लिए हम इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे टू ओपनिंग स्टॉक, तो कितना दिया है बेटा बोलना एक बार? पैंतालीस हज़ार चार सौ, उसमें से घटाओ नौ हज़ार, क्योंकि जो डिफेक्टिव गुड्स का वैल्यूएशन जो उसमें शामिल था वो नौ हज़ार का ही शामिल था, तो घटाने पे कितना आता है? छत्तीस हज़ार चार सौ। तो यहाँ लिखना है। ये तो आपका हो गया नॉर्मल गुड्स, सही बात है। अब डिफेक्टिव गुड्स यहाँ पे तो नौ हज़ार घटाया, पर यहाँ पे अपने को पंद्रह हज़ार लिखना है, क्योंकि हमें हिसाब कितने का रखना है, पंद्रह हज़ार का। तो टोटल कितना हो जाएगा? इक्यावन हज़ार चार सौ। पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ठीक है। नंबर दो, टू परचेज कितना है?
तीन लाख सोलह हज़ार आठ सौ तो लिखें, इसमें तो कोई चेंज है भी नहीं। तीन लाख सोलह हज़ार आठ सौ इधर, फिर डैश तीन लाख सोलह हज़ार आठ सौ। हो गया। फिर उसके बाद में आपके सेल्स दे रखा है। सेल्स कितना है? तो बाय सेल्स चार लाख चार लाख तीन हज़ार नौ सौ, चार लाख तीन हज़ार नौ सौ। सही लिखा है? इसमें से डिफेक्टिव गुड्स का कितना बेचा? तीन हज़ार नौ सौ में। तो नॉर्मल गुड्स कितने का हो गया? चार लाख का। ये बात भी समझ में आती है। ठीक है। अब इसमें लॉस हुआ तो बाय लॉस कितने का हुआ? तीन हज़ार छः सौ का। यहाँ पे भी लिख दो तीन हज़ार छः सौ। तो इन दोनों की टोटल जो है वो आपकी कितनी हो गई? सात हज़ार पाँच सौ। ये या समझने के लिए जो हमने ऊपर समझा था वो है ये। अब उसके बाद में क्लोजिंग स्टॉक, तो बाय क्लोजिंग स्टॉक ये दिया हुआ है, कितना देर स्टॉक हो गया? अब लिखेंगे टू जीपी, वो आपके बैलेंसिंग फिगर से आएगा, कितना आता है वो कैलकुलेट कर लो। तो सबसे पहले इधर की टोटल लगानी पड़ेगी, चार लाख तीन हज़ार नौ सौ, छत्तीस सौ और चालीस हज़ार सात सौ। कितना होता है? ये दोनों तरफ़ पंद्रह हज़ार हो गया, इधर कितना? चार लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ, इधर भी लिख दो चार लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ। तो डिफरेंस कितने का आएगा यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर में? इसका इस तरफ वाले दोनों घटा दो, यहाँ पे आएगा अस्सी हज़ार जीपी। ये आंसर दिया हुआ है, देखो दिया हुआ है क्या? ये अस्सी हज़ार जीपी आया और यहाँ पे टोटल आ जाएगा कितना आता है बेटा यहाँ पे टोटल और बताना, इधर का टोटल चार लाख तैतीस हज़ार दो सौ, इधर भी बराबर आ जाएगा देखो चार लाख तैतीस हज़ार दो सौ। ये संख्या तो आती है ना, वरना मैच नहीं होता। यहाँ पे भी चार तैतीस दो सौ बनता है, इधर भी चार तैतीस आया, अस्सी हज़ार लिखने से ऑटोमेटिक, तो संख्या तो यही आएगी। ये इसमें यहाँ पे जो बच्चों जीपी आया ना, उससे आएगा जीपी रेट। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में आप लिख लो जीपी रेट।
और जीपी रेट कितना है? जीपी अपॉन सेल्स इंटू सौ। तो जीपी है आपका अस्सी परसेंट, अस्सी लाख सॉरी अस्सी हज़ार बट्टे चार लाख इंटू सौ, कितना परसेंट आएगा? ट्वेंटी परसेंट। ये आपका जीपी रेट आएगा। अब इसके बाद में ये 2018-19 का हो गया। अब अपने को लेना है गुड्स और टोटल। इधर लिखेंगे टू ओपनिंग स्टॉक। तो ओपनिंग स्टॉक जो ऊपर हमने लिया ना, वही सेम यहाँ पे लेना है। तैतीस हज़ार दो सौ, सात हज़ार पाँच सौ और टोटल एक चालीस हज़ार कितना था? सात सौ। ये ऊपर से वापस आ जाएगा, इस पर कोई चेंज नहीं है। अब आप लिखें टू परचेज, तो परचेज कितना दे रखा है? इक्यासी हज़ार, तो दोनों तरफ आ जाएगा इक्यासी हज़ार। फिर उसके बाद में बाय सेल्स, सेल्स कितना दे रखा है बच्चों? यहाँ पे लिखेंगे बानवे हज़ार एक सौ, इसमें से इक्कीस सौ का तो डिफेक्टिव गुड्स था, तो अच्छा गुड्स कितना हो गया? नब्बे हज़ार। ये चीज़ नॉर्मल है। जैसे ही डिफेक्टिव गुड्स लिखा, इधर आप लिखेंगे बाय लॉस, कितने का लॉस हुआ इसमें? कितना बेटा? ये हमने कैलकुलेट कर रखा है ना पहले से, 1650। ये देखो अपने यहाँ पे लिखा था जब क्वेश्चन सॉल्व किया था तब। अब उसके बाद में नेक्स्ट आप क्या है, और इस पर कुछ नहीं लिखना, लिखना है टू जीपी। तो जीपी में आपके एट the rate twenty percent लेना है। किसका लोगे ट्वेंटी परसेंट? नब्बे हज़ार का। कितना आता है? तो यहाँ पे लिखेंगे अट्ठारह हज़ार, यहाँ पे डैश, यहाँ पे अट्ठारह हज़ार। ठीक है, सारा सवाल लाइन टू लाइन जैसे पहले किया वैसे ही चल रहा है। अब आप लिखेंगे by closing stock balancing figure. तो नब्बे हज़ार में से आप घटाओ, इधर का टोटल लगा लो पहले सारा। इधर का टोटल कितना आता है? एक लाख बत्तीस हज़ार दो सौ, सात हज़ार पाँच सौ और इधर का
एक लाख उनतालीस हजार
एक लाख उनतालीस हज़ार सात सौ। अब उसके बाद में इधर क्लोजिंग में भी सारी टोटल तो पहले लिख देते हैं, एक बत्तीस दो सौ, सात हज़ार पाँच सौ और एक लाख उनतालीस हज़ार सात सौ। डिफरेंस आएगा पहले में बयालीस हज़ार दो सौ, इसमें आएगा तीन हज़ार सात सौ पचास, आना ही है ये तो साढ़े सात हज़ार दोनों तरफ़ लिखना है। तो इधर टोटल कितना आता है? बयालीस और तीन पैंतालीस हज़ार हो गया ना? पैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास, ये आपके डिफरेंस आ जाएगा। हो गया यहाँ तक? दूसरा अकाउंट भी आराम से बन गया। इसमें आप देखो, ये जो है ना संख्या, ये डिफेक्टिव गुड्स का लेखा हमने पहले ही कर लिया था कि भाई इक्कीस इक्कीस सौ में बेचा, सैंतीस सौ पचास का था, इक्कीस सौ में बेचा तो लॉस कितना हो गया? सोलह सौ पचास। और क्लोजिंग कितना बचा? सैंतीस सौ पचास। तो ये डिफेक्टिव। अब आप नोटिस करो पिछले में भी यहाँ पे सात हज़ार पाँच सौ, सात हज़ार पाँच सौ क्यों? क्योंकि आधा हम पिछले ईयर में बेच चुके थे तो यहाँ पे सात हज़ार पाँच सौ ही आना था। तो उसमें पूरा पंद्रह हज़ार की गणित थी, इसमें पूरे साढ़े सात हज़ार की गणित है। अब इसमें आगे क्या करना है? अब क्लोजिंग स्टॉक आ गया, यहाँ तक कोई इश्यू आराम से समझ में आता है। वो एक स्टार पॉइंट छोड़ा हुआ है आप लोगों के, उसको मैं देखूँगा क्योंकि ये पिछले साल भी मुझे याद है कुछ इसमें थी चेंज था। अब इसमें आगे क्या करना है बच्चों? स्टॉक ऑफ़ नॉर्मल गुड्स, तो नॉर्मल गुड्स का स्टॉक कितना है अपने पास? बयालीस हज़ार दो सौ। प्लस करना है इसमें स्टॉक ऑफ़ डिफेक्टिव गुड्स, कौन सा लेना है? डिफेक्टिव गुड्स। तो वो उसने कहा कि 50 परसेंट पे करना है, तो सैंतीस सौ पचास का था ना बच्चों, उसका 50 परसेंट ले लेंगे, कितना आएगा? अट्ठारह सौ पचहत्तर। तो टोटल कितना हो जाएगा? चौवालीस हजार कितना? पचहत्तर। इसने इंश्योरेंस कितने का लिया हुआ है? इंश्योरेंस कितने का लिया हुआ है? जबकि इसे लेना कितने का चाहिए था? तो इसको आप लिखो इंश्योरेबल, ये आपकी इंश्योरेबल अमाउंट आएगी। क्या चीज आएगी? इंश्योरेबल अमाउंट। क्लियर? क्यों? क्योंकि देखो ये सही गुड्स था, ये डिफेक्टिव डिफेक्टिव गुड्स था, इतना गोदाम में पड़ा था, यानी इससे चौवालीस हजार पचहत्तर की क्या लेनी चाहिए थी? पॉलिसी लेनी चाहिए थी। अब इसने ली चालीस हजार की है, तो एवरेज क्लॉज लागू होता है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे लेस कर दो, लेस गुड्स सेव्ड, तो ये आपके कितना आया? दिया हुआ है ना पंद्रह हजार, तो पंद्रह हजार इसमें से घटा दो, तो लॉस ऑफ स्टॉक कितना आया?
उन्नीस हज़ार उनतीस, ट्वेंटी नाइन, उनतीस हज़ार पचहत्तर। ये लॉस ऑफ स्टॉक हो गया। कोई दिक्कत बच्चों? अब एक चीज़ आप ये भी समझ लो कि ये जो होता है ना वो इंश्योरेबल अमाउंट होती है, यानी जितना गोदाम में पड़ा था उसमें से हम घटाया देंगे जितना हमने बचा लिया, तो ये आपके आया लॉस ऑफ स्टॉक। अब आप अपना जो लास्ट पॉइंट है वो है amount of claim. Amount of claim आपको कैलकुलेट करना है, तो उसका फॉर्मूला आपको पता है, L O S into insurable amount, sorry insured amount upon insurable amount. तो अब अपने इसको सॉल्व करेंगे। एल ओ एस कितना आया? उनतीस जीरो पचहत्तर इंटू इंश्योरेंस आपने लिया है चालीस हज़ार का, जबकि लेना चाहिए था चौवालीस जीरो पचहत्तर का। कितना आता है बच्चों? छब्बीस हज़ार। राउंड कर दो ना, किताब में दिया होगा आंसर तीन सौ सत्तासी आंसर दिया हुआ है, हाँ देख लो, एग्जैक्ट आंसर मैच करता है वो उस।